दोस्तो अगर आप भी पीते हैं मटके का पानी तो हो जाए सतर्क मटके का पानी पीने से कई सारे चौकाने बाले खुलासे सामने आए हैं जिसे सुनकर हो जाओगे हैरान दोस्तो भले ही आज के दौर में लोग फिरीच का पानी ज़्यादा पीते हैं लेकिन अब भी काफी लोग मटके का पानी पीना ठीक समझते हैं उनका मानना है कि फिरीच के पानी के मुकाबले मटके का पानी सेहत के लिए ज़्यादा अच्छा होता है साथ ही मटके के पानी का अलग ही स्वाध होता है चिकित सको की माने तो कुम्हारों द्वारा बनाए गए मटके के फाइदे ही फाइदे है जिसे जान कर आप हिल जाओगे मेडिकल साइंस भी मटके के पानी को उत्तम मानती है आपको बता दे हरगली और चौक चौराहों पर देशी फिरीच की डिमांड बढ़ गई है इसलिए मुख्य चौराहों में सडक के किनारे मटकों का बाजार लगा हुआ है कुछ सालों में इन मटकों की मांग शहरी इलाकों में कम हो गई थी मगर अब फिर से इनकी मांग होने लगी है तो ऐसे में हम ये जानते हैं कि मटके में रखा पानी किन-किन बिमारियों को खतम करता है तो चलिए जानते हैं दोस्त व नंबर बन विशेशग्यों के अनुसार गर्मी में मटके का पानी जितना ठंड़ा और सुकून दायक होता है स्वास्थ के लिए भी उतना ही फाइदे मन होता है इसका तापमान सामाने से थोड़ा ही कम होता है जो ठंड़क तो देता ही है साथ ही पाचन की किरिया को बहतर बनाने में मदद करता है मटके का पानी पीने से सर्दी, खासी, जुखाम नहीं होता क्योंकि ये पानी मीडियम होता है दोस्तो नमबर टू मटके का पानी पीने से कैंसर की बिमारी का खतरा बहुत कम हो जाता है घड़े का पानी गले से सम्मंदी, बिमारियों से बचा कर रखता है मटके से कई घातक बिमारियां दूर रहती है मटके का पानी बच्चों को जरूर पीना चाहिए मटके के पानी से दस्त, डायरिया, पीलिया भी दूर रहता है मटके का पानी प्रकर्टिक तौर पर ठंडा होता है जबकि फिरीच का पानी इलक्ट्रिक सिटी की मदद से ठंडा रहता है बलकि एक बड़ा फाइदा ये भी है कि इसमें बिजली की बचद भी होती है और मटके बनाने बालो को भी लाब होता है दोस्तो नमबर फाइब अगर आप दमा के रोगी हैं तो भी मटके का पानी पीएं लकबा मरीच को मटके का पानी नियमित तरीके से गर्मी में पीना चाहिए इससे उनको फाइदा मिलेगा बहीं अगर किसी को शुगर की बिमारी है या दिल की बिमारी हो तो मटके का पानी सर्वशेष्ट उत्तम माना जाता है दोस्तो जानकारी पसंद आये तो एक लाइक तो बनता है